नमस्कार, Kya Kehta Hai Kanoon सीरीज़ में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो एक मेल के ऊपर बेस्ड है, जो एक मेल मुझे मिली थी, ये आप ऊपर देख रहे हैं जो मेल आईडी लिखा हुआ है Kya Kehta Hai Kanoon at Gmail dot com. इस पर मुझे एक मेल मिला था जिसमें एक व्यक्ति ने पूछा है कि कोविड ये जो पैंडमिक चला था इस दौरान उनकी जो है जॉब चली गई और रोज़मर्रा के खर्चे चलाना मुश्किल हो गया और इनके पास एक क्रेडिट कार्ड था जिस क्रेडिट कार्ड से इन्होंने अपने कुछ स्वाइप किया, कुछ ट्रांजैक्शंस की। तो अभी भी जो हैं इनके हालात सामान्य नहीं हुए हैं और ये अभी उस क्रेडिट कार्ड की जो इनकी आउटस्टैंडिंग थी उसको वापस देने की परिस्थिति में नहीं है। ऐसे बहुत सारे केसेस मुझे लगता है कि होंगे हमारे आसपास। अच्छा, यहाँ एक बात और भी उन्होंने लिखी है कि उनकी नीयत है वो पैसा वापस करने की जो उन्होंने खर्चा किया था, लेकिन अभी स्थिति कुछ ऐसी है कि उनकी जॉब दोबारा नहीं लग पाई है और फाइनेंशियल क्रंचेज इतने आ गए हैं कि वो वापस नहीं दे पा रहे हैं और उनको कुछ और टाइम चाहिए। तो यहाँ पर जो उनको मेन दिक्कत आ रही है, जो मेन प्रॉब्लम आ रही है वो ये है कि अब जो रिकवरी एजेंट हैं वो उनको फ़ोन करके परेशान कर रहे हैं, धमकियाँ देते हैं। इसीलिए उन्होंने अपने उस मेल में लिखा है कि कानूनी रूप से उनके पास क्या-क्या विकल्प उपलब्ध हैं, क्या इससे बचा जा सकता है, कि क्या आ, वो जो Bank है उसके पास ये अधिकार है कि वो उनको इस तरह से धमकाए। तो आइए इस बारे में बहुत डिटेल से बात कर लेते हैं। मैं आपको पूरा Banking सिस्टम पहले समझा देता हूँ कि एक्चुअली हो क्या रहा है। यदि आपने किसी Bank से, किसी नेशनलाइज्ड Bank से, किसी प्राइवेट Bank से अगर आपने डेबिट या क्रेडिट कार्ड है, डेबिट कार्ड तो इसका मतलब आपके खाते में पैसे हैं, वहाँ से मिल जाएंगे, वो आपके अपने पैसे हैं, कभी भी यूज़ कीजिए उसको। लेकिन क्रेडिट कार्ड अगर आपके पास है तो इसका मतलब वो एक तरह का उधार है, that is a clean loan. Clean loan मतलब हो सकता है उसके पीछे कोई प्रतिभूति Bank के पास ना हो, कोई सिक्योरिटी ना हो, वो एक क्लीन ओवरड्राफ्ट टाइप का है, आपको समझ लीजिए। Bank आपको क्लीन फैसिलिटी देता है बिना किसी कोलेटरल सिक्योरिटी और प्राइमरी सिक्योरिटी के। आपकी व्यक्तिगत सिक्योरिटी जो है, आपकी पर्सनल सिक्योरिटी जो है, आपका नाम यानी आपकी जो नेटवर्थ है या जो आपका स्टेटस है समाज में, वही काफ़ी है आपको क्रेडिट कार्ड इशू करने के लिए किसी एक Bank के लिए। ये आजकल के नॉर्म्स हैं, Banking नॉर्म्स हैं। तो ऐसी स्थिति में जब आपने पैसा खर्च कर लिया, आप दे पाने की स्थिति में नहीं है, तो Bank की क्या पोजीशन होती है? Bank नॉर्मली इसको फॉलो अप करता है और आपसे पत्र व्यवहार करेगा या टेलीफोनिक कन्वर्सेशन करेगा। लेकिन यदि यदि आपका लोन या आपकी जो खर्चे हैं या जो आपके डेट्स हैं वो पुराने हो जाते हैं तो Bank उनको डिस्काउंट करा लेता है। डिस्काउंट करा लेता है मतलब कि कोई रिकवरी एजेंट है या कोई ऐसी एजेंसीज हैं जो कि डेट्स खरीदती हैं, इस तरह के बैड डेट या जो डेड डेट्स होते हैं उनको खरीदती है, उनको डिस्काउंट करा लेता है। मान लीजिए किसी एक Bank ने आपको सौ रुपये का कुछ उधार दे रखा है, लेकिन अब वो उधार उसको मिल पाने का कुछ सिचुएशन बन नहीं रही है, तो यहाँ पर Bank जो है उसको उसको उस परिसंपत्ति को यानी जो उसके लेनदारियाँ हैं उसको किसी दूसरी एजेंसी को बेच देता है डिस्काउंट पे। डिस्काउंट पे हो सकता है कि अस्सी रुपये में बेच दे, सौ रुपये उसने आपसे लेने थे लेकिन अस्सी रुपये में उसने किसी एक मिडल मैन को, एक बीच के एजेंट को बेच दिया और कहा कि आप इससे अब वसूली कर लें जैसे भी करनी है करके। तो इस तरह की जो है मिडल मैन या इस तरह की एजेंसीज बहुत ज़्यादा अभी सक्रिय हैं जो कि बैड डेट्स को या डाउटफुल डेट्स को एनकैश करा देती हैं या उनको डिस्काउंट करा देती हैं। चलिए, ये तो था Banking का एक प्रोसीजर जो बैंक्स हैं, जो कि प्राइवेट Bank हैं, आरबीआई के द्वारा गवर्न होते हैं या नेशनलाइज Bank हैं या बड़े प्राइवेट बैंक्स हैं। अब हम बात कर लेते हैं जो कि NBFCs है। NBFCs मतलब non banking financial companies, non banking finance companies वो हैं जो कि Banking का काम कर रही, Banking का काम नहीं कर रही हैं लेकिन फाइनेंस से जुड़ी हुई हैं। फाइनेंस लेती हैं, देती हैं, छोटी-छोटी चीज़ें फाइनेंस करती हैं, मॉर्गेज फाइनेंस करती हैं, बिल डिस्काउंट करती हैं, एल सीज, बी जी वगैरह डिस्काउंट करती हैं, लेकिन ये बैंक्स नहीं है। ये पब्लिक का जो पैसा है यानी जो पब्लिक मनी है, पब्लिक डिपॉजिट है, वो नहीं ले सकती हैं। ये आपको लोन दे सकती हैं। तो इस तरह की जो कंपनीज़ हैं that is these are non banking finance companies. जैसे उदाहरण आपको देता हूँ, Muthutfinance हो गया, बजाज फिनसर्व हो गया, महिंद्रा की भी कंपनियाँ हैं। और इस तरह की जो फाइनेंस कंपनी आपने आसपास देखी होंगी, ये नामी गिरामी कंपनी है, लेकिन ये Bank नहीं है, इनके साथ Bank नहीं लगा हुआ है। तो इनकी वित्तीय स्थिति उतनी अच्छी नहीं होती है क्योंकि इनको आरबीआई से प्रॉपर लाइसेंस लेना होता है NBFCs के लिए भी, और ये Bank की तरह काम नहीं कर सकती हैं। तो ये थोड़ा सा लेस सिक्योर्ड होती हैं और ये लोग इस बात को जानते हैं। जब ये लोग क्लीन लोन देते हैं, प्रॉपर Banking में तो ये काम नहीं कर सकते हैं, लेकिन अब काम तो करना है because they are into the finance business. तो फाइनेंस की हर एक को ज़रूरत होती है, हर व्यक्ति Bank से फाइनेंस ले ले ऐसा संभव नहीं है। तो इसीलिए इन नॉन Banking फाइनेंस कंपनी का जन्म हुआ कि जहाँ पर रिस्क वाला मामला है, याद रखिए जहाँ रिस्क वाला मामला है वहाँ पर Bank उतनी जल्दी से नहीं जाता है, लेकिन जहाँ पर ज़्यादा रिस्क है वहाँ पर ये NBFCs आ जाती हैं। वो इस चीज़ को, वो रिस्क को लेती हैं और आपको लोन्स या फिर आपको कुछ क्रेडिट सैंक्शन करती हैं, वो भी विदाउट एनी कोलेट्रल। अब कई ऐसी भी जगह हैं जहाँ पर NBFCs भी फेल हो जाती हैं, नॉन Banking फाइनेंस कंपनी भी फेल हो जाती है, वहाँ पर फिर और छोटे लोग आ जाते हैं। जो हमारे देश में जो साहूकारी की, ज़मींदारी की, जो साहूकारी की मेनली जो प्रथा प्रचलित थी वो यही था कि लोग साहूकार से लोन ले लेते थे क्योंकि यहाँ पर कोई ज़्यादा लिखा पढ़ी नहीं है और साहूकार कुछ भी साइन करा लेता था और अंगूठा लगवा लेता था, इसके बाद सारी ज़मीन उसकी हड़प लेता था। कुछ इसी तरह से जो है और छोटी जो फाइनेंस कंपनीज़ हैं उनका यही हाल है, जो कि बैंक्स भी नहीं हैं, NBFCs भी नहीं हैं। उदाहरण के तौर पे आपको बताता हूँ, अपना मोबाइल फ़ोन उठाएंगे तो उसके अंदर जब आप सर्च कर रहे होते हैं यूट्यूब या फेसबुक तो वहाँ पर लिखा हुआ आपको मिल जाएगा, चुटकियों में लोन पाएँ दो लाख रुपए तक का, चुटकियों में लोन पाएँ एक लाख रुपए तक का, आपके एप्लीकेशन को सिर्फ क्लिक करना है और आपको लोन आपके खाते में पहुंच जाएगा। और इस तरह के फ्रॉड्स चल रहे हैं। तो ये वही कंपनियां हैं जो आपको तुरंत पाँच, सात, आठ, दस हज़ार, बीस हज़ार, दो लाख तक का भी लोन दे देंगी, लेकिन इसके बाद आपको जो परेशान करेंगी तो भगवान बचाए ऐसी कंपनी से। सो, मेरी राय ये है कि अ, अपने आप को जो आपका जो आपका जो क्रेडिट स्कोर है या जो आपकी देनदारी की जो स्थिति है उसको अच्छा रखें। कोशिश करें कि Bank के पास जाएं, अगर Bank से आपको लोन नहीं होता है तो NBFCs के पास जाएं, लेकिन उससे नीचे मत जाएं क्योंकि ये लोकल फाइनेंसर्स होते हैं और आपको ये ट्रैप में ले लेंगे। तो करना क्या है, जब इस तरह के, मैंने आपको बता दिया कि जब Bank अपनी रिकवरी करता है तो Bank नॉर्मली क्लीन लोन्स नहीं देता है, क्लीन ओडीज़ नहीं देता है। यदि देगा तो कुछ ना कुछ कोलेटरल अपने पास रख के चलता है। जैसे मान लीजिए आपका कुछ दस बारह लाख की एफडी है Bank में, इसके बाद जो है Bank हो सकता है आपको थोड़ी देर के लिए कुछ क्लीन ओडी दे दे, कुछ ओवरड्राफ्ट दे दे या कुछ किसी तरह का और फैसिलिटी दे दे, लेकिन वो ब्रांच लेवल पे उसको मॉनिटर करेगा कि कभी भी जो आपका लोन डाउटफुल होने लगेगा तो वहाँ से अप्रोप्रिएट करेगा। जो Bank राइट ऑफ अप्रोप्रिएशन है वो Bank के पास रहता है। लेकिन NBFC कंपनी अब ये क्या करें, ये तो आरबीआई से भी रेगुलेटेड नहीं है। जी हाँ, मैं दोबारा बोलता हूँ, NBFCs आरबीआई से रेगुलेटेड नहीं है, रिजर्व Bank ऑफ इंडिया इनको रेगुलेट नहीं करता है। हालांकि इनको लाइसेंस देता है, लेकिन उनका अपना दायरा है। कुछ स्टेटमेंट्स या कुछ किसी तरह की रिटर्न्स जो हैं वो इनसे मंगाता है जस्ट टू मॉनिटर, थोड़ा थोड़ा मॉनिटर करने के लिए, लेकिन पूरी तरह से उसके अधिकार क्षेत्र में आरबीआई के नहीं आती। लेकिन हाँ, किसी तरह का अगर ये कुछ अनलॉफुल एक्टिविटी या समझ लीजिए कि किसी तरह का अपने रूल्स एंड रेगुलेशन में कुछ ब्रीच करती हैं तो आरबीआई के पास पूरा अधिकार है कि इनके लाइसेंस को कैंसिल कर दे और ये non banking finance companies operate नहीं कर पाएंगी। तो चलिए बात कर लेते हैं कि जब इस तरह के आपको रिकवरी एजेंट्स के फ़ोन आने लगे, जब आपको धमकी मिलने लगे या जब आपको हरासमेंट होने लगे तो आपने क्या करना है। ये मैटर बहुत सीरियस है क्योंकि एक बहुत ही मशहूर टीवी सीरियल है तारक मेहता का उल्टा चश्मा, उसके जो राइटर हैं उन्होंने एलेजली सुसाइड किया है just because of this harassment और उनके साथ कुछ फाइनेंशियल फ्रॉड इसी तरह का कुछ हुआ है। मैं इसको पुष्टि नहीं करता इस खबर की, अभी इन्वेस्टिगेशन स्टिल ऑन, 4 दिसंबर 2020 की बात है, उन्होंने सुसाइड किया है। तो समझ लीजिए कि ये मैटर कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कितना ज़्यादा ग्रेव है कि आपको कितना मेंटल टॉर्चर होता है जब कोई इस तरह के फ़ोन करता है आपके रिश्तेदारों को और आपको भी कि हम आपको देख लेंगे, आप हमारा पैसा वापस कीजिए नहीं तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, फलां हो जाएगा, घर के नीचे आ जाएंगे। और तो और मतलब किसी भी हद तक जाते हैं, बाहर ढोल वाले को भी ले आएंगे, कुछ बैंड वालों को ले आएंगे और किसी भी तरह का आ, ये लोग आ, किसी भी हद तक जाने को तैयार होते हैं। तो आइए अब मैं आपको बता देता हूँ आपने इसके अंदर करना क्या है। कानूनी तौर पर ऐसे लोगों के पास कोई अधिकार नहीं है आपसे इस तरह की ऋण वसूली करने का। आपने पैसे लिए हैं, मैं ये नहीं कहता हूँ कि उसको मत दीजिए, दीजिए, लेकिन उनको पहले आपसे बात करनी है। इस तरह के जो हथकंडे हैं उन पे नहीं जाना है उन लोगों को। यदि वो जाते हैं तो आपका यहाँ पर कानूनी अधिकार है, आपको प्रोटेक्शन अवेलेबल है भारतीय कानून में। IPC सेक्शन 504 और IPC सेक्शन 506 दोनों मैं आपको बताऊंगा जिसके तहत आप लोगों को प्रोटेक्शन मिल सकता है। तो आपने कोई भी लेन देन अगर किया है तो उसके लिए एक अग्रीमेंट होता है, जो आप पेपर साइन करते हैं ना बिना पढ़े, ये वही अग्रीमेंट है जो कि आप जो एग्जीक्यूटेबल इन court हैं, तो वो उस अग्रीमेंट के हिसाब से ही सेटल होता है। तो अगर किसी भी तरह का ब्रीच हुआ है या आपकी तरफ से या उनकी तरफ से, या मान लीजिए उन्होंने कुछ इंटरेस्ट ज़्यादा लगा दिया या उन्होंने कुछ ऐसा काम किया, एक साथ दो किश्तें देने को बोल दिया, ई एम आईज़ में गड़बड़ी हो गई, कुछ हो गया, तो भी आपको जो है वो एग्रीमेंट जो है लेके court में जाना है। दोनों पार्टीज़ के पास सिर्फ वही एक ऑप्शन है। इस तरह का ऑप्शन नहीं है कि आप उसको फ़ोन करके बोलेंगे, हरास करेंगे या उसको कुछ धमकाएंगे, डराएंगे, ऐसा कुछ, ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं है भारतीय कानून में। तो चलिए फिर से हम उसी पॉइंट पर आते हैं कि ये जो बीच में पैंडमिक आया था, वित्तीय स्थिति लोगों की बहुत ख़राब हुई। इस दौरान आरबीआई ने यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कुछ मोराटोरियम दिए हैं, कुछ रिलीफ्स दिए हैं Bank को, ताकि वो कस्टमर्स तक पहुंच सकें। कुछ इंटरेस्ट का जो पोर्शन है या कुछ ई एम आईज़ का जो पोर्शन है उसको थोड़ा सा मोराटोरियम दिया है, वहाँ पर थोड़ा सा गैप दिया है कि आप इतने महीने बाद दे दें, उतने महीने बाद दे दें करके। लेकिन बैंक्स यहाँ पे बहुत चला के उन्होंने पूरी तरह से बात अपने कस्टमर्स को बताई नहीं है। तो जो कस्टमर्स अपनी ई एम आईज़ देते जा रहे हैं, इंटरेस्ट देते जा रहे हैं, उनका वो लेके अपने खजाने में रख रहे हैं, तो वो बात जो है कस्टमर्स को नहीं बताई गई है पूरी। ये तो था कस्टमर्स के लिए हाल। अब मान लीजिए Bank का एक्सपोजर एक ऑटो इंडस्ट्री को है, कई लाख करोड़ का है। बैंक्स में ऑटो इंडस्ट्री, मान लीजिए एग्जांपल के लिए बोल रहे हैं कि ऑटो इंडस्ट्री को मान लीजिए पाँच लाख करोड़ का एक्सपोजर बहुत सारे बैंक्स का है, और इस दौरान आपको पता है लोगों के पास खाने को नहीं था, तो यहाँ पे कारें तो क्या बिकी होंगी, तो ऑटो इंडस्ट्री को बहुत बड़ा सेटबैक लगा, बहुत बड़ा धक्का लगा। तो ऑटो इंडस्ट्री ने तो हाथ खड़े कर दिए कि जी हम तो पैसा नहीं दे सकते, हमारे को तो इतना टाइम चाहिए, हमारी कारें नहीं बिकी, हमारी व्हीकल्स नहीं बिके, हमारा फलाना कुछ भी whatsoever reason they have cited to the government. तो अब यहाँ पर क्या है कि बैंक्स जो है कोलैप्स होने की स्थिति पर हैं। ऐसे ही कई सेक्टर्स का हाल है, रियलिटी सेक्टर का भी यही हाल है, कंस्ट्रक्शन सेक्टर का, स्टील सेक्टर का, सबका यही हाल है। तो यहाँ पर तो गवर्नमेंट आगे आ गई, लाखों करोड़ रुपया का जो मॉरेटोरियम है या समझ लीजिए रिलीफ है टैक्स में, जीएसटी में, डायरेक्ट टैक्सेस, इनडायरेक्ट टैक्सेस में, किसी तरह से उनको करके उन्होंने इन इंडस्ट्रीज़ को चलता रखा ताकि जो बैंक्स का पैसा है वो डूब नहीं जाए, बैंक्स कोलैप्स नहीं हो जाए। तो यहाँ पर गवर्नमेंट आ गई है बड़े-बड़े उद्योगपतियों को बचाने, लेकिन आप कोलैप्स होते हैं तो आपको बचाने का गवर्नमेंट का कोई दायित्व मुझे यहाँ पे नहीं दिख रहा, क्योंकि वो जो इन्फॉर्मेशन पहुँचनी चाहिए थी कस्टमर्स तक अभी तक नहीं पहुँची और कस्टमर अभी भी परेशान। जो एक नॉर्मल कॉमन आदमी है जिसने एक दो लाख रुपए का लोन लिया हुआ है, उस तक तो वो रियायत पहुँची ही नहीं है, क्योंकि उसने Bank से लिया ही नहीं, उसने NBFC से ले लिया, उसने छोटे मोटे फाइनेंशियल कंपनीज से ले लिया लोन। तो अब यहाँ पर उसको रियायत कौन देगा? परेशानी तो उसके साथ सबसे ज़्यादा है। इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ, उद्योगपतियों के साथ उतनी प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर प्रॉब्लम कॉमन मैन के साथ है। वो कैसे अब इसको पे करे? पे तो करेगा, मुझे पता है, एक छोटा आदमी है, ईमानदार है, वो तो पे करने की नीयत रखता है। यहाँ पर अगर आपने दो लाख रुपए Bank से लिए हैं तो मुझे लगता है आप इसी चिंता में घुलते होंगे कि वो दो लाख रुपए Bank को कैसे देने हैं। लेकिन अगर आपने दो हज़ार करोड़ रुपए लिए हैं तो आप आराम से लंदन चले जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे नौ हज़ार करोड़ रुपया, बारह हज़ार करोड़ रुपया एक छोटी मोटी बात हो गई है। आए दिन नए नए फ्रॉड्स हो रहे हैं। तो यहाँ पर जो छोटे लोग हैं उनको ज़्यादा चिंता है और इंडस्ट्रियलिस्ट को तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, वहाँ पर तो गवर्नमेंट उनको बेल आउट करने के लिए दो मिनट में आती है। अब आप दोबारा से उसी बात पर आ जाइए कि आपको करना क्या है। आपने तो बहुत छोटा लोन लिया है, पचास हज़ार, ज़्यादा से ज़्यादा एक लाख की लिमिट होगी, दो लाख की लिमिट होगी आपके क्रेडिट कार्ड की। ऐसा कोई बड़ा गुनाह नहीं कर दिया, एक आ ही गया पेंडेमिक और आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब होगी, आपकी देने की नीयत ही है, आपकी देने की नीयत है लेकिन नहीं दे पा रहे हैं, आप करेंगे क्या? पहला काम Bank को या NBFC को या जिसने आपको लोन दिया है या जिसने आपको क्रेडिट दिया है, आपसे बात करनी है, टर्म्स को सेटल करना है। अगर कोई किसी तरह की एड या गवर्नमेंट की तरफ से किसी तरह का कोई प्लान है तो वो आप तक पहुंचाना है, जो कि आप तक मुझे पता नहीं पहुंचा होगा। उसके बारे में बात कीजिए, पता कर लीजिए वो क्या है, आपके हक क्या है, उसके अंदर आपको कैसे सेटल करना है। मेरा ख्याल से इसी में काम हो जाएगा। और यदि नहीं होता है तो मैं आपको बता दूं, एक Banking ओम्बड्समैन है, आप Banking ओम्बड्समैन को लिख सकते हैं। और अगर आपने NBFC से कोई लोन लिए हैं, NBFC मैंने आपको पहले बता दिया है, Cholamandalam हो गया, मुथूट हो गया, बजाज फिनसर्व हो गया, ये लोग बैठे रहते हैं। आप एक बार हाँ कीजिए, आपके मन में कुछ आए ये चीज़ खरीदनी है तो ये Bank से पहले ज़्यादा आके आपको बढ़ के लोन देंगे, आपसे कागज़ भी नहीं पूछेंगे और चीज़ आपके घर पहुंच जाएगी। तो ये लोग, ये क्लीन ओडीज़ होती हैं इनके। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, बैंक्स ने इसके लिए 100% प्रोविज़न किया होता है। एग्जाम्पल के लिए मान के चलिए, अगर आप अपने किसी दोस्त को 100 रुपये देते हैं तो क्या समझ के देते हैं? यही ना कि आ जाएगा वापस तो आ जाएगा, नहीं आएगा तो कोई बात नहीं। तो ये लोन भी जो है छोटे-छोटे 1 लाख 2 लाख रुपए तक के जो लोन है, ये जो NBFCs और दूसरी कंपनीज देती हैं, ये बहुत सोच समझ के देती हैं। इन्होंने 100% प्रोविजन किया होता है इसके बारे में और ये लोग मान के चलते हैं कि ये पैसा हमारा डूबा हुआ है, आ गया वापस तो बहुत अच्छा, और इनके इंटरेस्ट रेट जो है बहुत हाई होते हैं। तो समझ लीजिए आप कि जहाँ पर इंटरेस्ट रेट हाई है वहाँ पर रिस्क भी ज़्यादा है। तो ये लोग उस रिस्क का जो रिवार्ड है, जो, जो रिस्क का रिवार्ड है, that is Intrest. चलिए वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करता, मैं आपको सीधा-सीधा रेमेडी बता देता हूँ कि यदि आपको इस तरह के कुछ फ़ोन्स आ रहे हैं, इस तरह की कुछ कॉल आ रही हैं, तो आपने करना क्या है। चलिए बात कर लेते हैं सेक्शन 504 IPC, भारतीय दंड संहिता धारा 504 ये कहती है कि अगर आपने इंटेंशनली किसी का Insult किया है, उसको प्रोवोक किया है, उसकी ब्रीच ऑफ पीस की है, यानी कि उसकी शांति भंग की है और उसको इस तरह से प्रोवोक किया है कि वो किसी तरह का ऑफेंस क्रिएट कर सके, कोई आ, किसी तरह का अपराध हो उससे, इस तरह से आपने उसकी Insult की है, तो वो भी एक दंडनीय अपराध है। 2 साल तक की इसमें सज़ा का प्रावधान है और जुर्माना है, या फिर दोनों हो सकते हैं। यहाँ पर एक और सेक्शन है 506 IPC, धारा 506 भारतीय दंड संहिता। ये जो है इसके आप ऐसी सिचुएशन के सबसे ज़्यादा पास है, सबसे ज़्यादा करीब है। आइए देख लेते हैं, इसको ध्यान से देख लेते हैं सेक्शन 506 क्या कहता है। Section 506, punishment for CriminalIntimidation. Whoever commits the offense of CriminalIntimidation shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 2 years or with fine or with both. इसमें आगे लिखा है, थोड़ा सा ये जो ऑफेंस है दो कैटेगरीज में मैं कहूँगा कि बांट दिया गया है। पहला है कि आ, जो CriminalIntimidation है वो अगर नॉर्मल है तो 2 साल तक एक्सटेंड हो सकती है उसमें सज़ा, लेकिन ये जब ग्रेव हो जाए, जब ये ग्रीवियस हो जाए तो उसमें क्या होगा सज़ा का प्रावधान। देखिए आगे क्या लिखा है। And if the threat be to cause death or grievous hurt, or to cause the destruction of any property by fire, or to cause an offense punishable with death or imprisonment for life or with imprisonment for a term which may extend to 7 years, or to impute unchastity to a woman, shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 7 years or with fine or with both. तो देखिए यहाँ पे बहुत साफ है, जो CriminalIntimidation है सेक्शन 506 के तहत, यानी कि धमकी CriminalIntimidation, इसको दो भागों में बांट दिया गया है। यदि ये नॉर्मल CriminalIntimidation है, यानी कि धमकी है नॉर्मल कि मैं तुझे देख लूँगा करके, तो इसके अंदर दो साल तक की सज़ा का प्रावधान है या जुर्माना या फिर दोनों। लेकिन यदि आप ये बोल दें कि मैं तुझे जान से मार दूंगा यदि बाहर निकलेगा, या मैं तुम्हारे हाथ पैर तोड़ दूंगा, या मैं तुम्हारे घर वालों को मार दूंगा, या तुम बाहर निकलो मैं तुम्हें गोली मरवा दूंगा, इस तरह की जो बातें हैं जिसमें ग्रीवस हर्ट होने के चांसेस हैं, या किसी महिला के बारे में अश्लील टिप्पणियां कर देना या उसकी धमकी देना कि मैं तुम्हें इस तरह से डिफेम कर दूंगा, तो यहाँ पर, या फिर उसकी प्रॉपर्टी को आग लगा देने की धमकी देना, तो यहाँ पर जो है ऑफेंस बहुत ग्रीवस हो जाएगा। यहाँ पर सात साल तक की सज़ा या जुर्माना या फिर दोनों उसका प्रावधान है। तो आप समझ लीजिए कि जो सेक्शन 506 है CriminalIntimidation भारतीय दंड संहिता यानी कि धमकी वाला जो सेक्शन है, वो इस तरह के केसेस में जहां आपको धमकियों वाले फ़ोन आ रहे हैं और इस तरह की धमकी मिलती है, तो दो तरह की इसकी जो ग्रेविटी है, जो पहली है जो लेस ग्रेविटी वाली जो धमकी है उसके अंदर दो साल तक की सज़ा का प्रावधान है, और जो ज़्यादा ग्रेविटी वाली धमकी है उसके अंदर सात साल तक की सज़ा का प्रावधान है। तो इसके लिए आप court मूव कर सकते हैं। फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट इसको ट्राई कर सकता है, जो ट्रायल है फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट के सामने चलेगा। कंपाउंडेबल ऑफेंस है, कंपाउंडेबल मतलब कि जिसको धमकी दी जा रही है वो इसको क्षमा कर सकता है मजिस्ट्रेट के सामने, वही कंपाउंड कर सकता है इसको, दूसरा कोई नहीं कर सकता। और ये नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है, नॉन कॉग्निजेबल यानी असंज्ञेय अपराध है, subject to the investigation of police है, पुलिस इसमें इन्वेस्टिगेट करेगी, और जमानती है, बेलेबल अपराध है। लेकिन उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश में ये कॉग्निजेबल अपराध है, जिसमें संज्ञेय अपराध है, इसमें सीधा सीधा पुलिस गिरफ्तार कर सकती है अगर आपने किसी तरह की धमकी दी तो। तो आपके लिए बहुत आसान है, आपके पास फ़ोन कॉल आएंगे, फ़ोन कॉल रिकॉर्ड कीजिए, कोई लेटर इस तरह का धमकी वाला आता है उसको रिकॉर्ड कीजिए, साक्ष्य जुटाइए और न्यायालय के सामने चले जाइए। ये कानून से चलने वाली बातें हैं, ये इस तरह से फ़ोन पे धमकियों वाली बातें नहीं हैं। जो आपने लिया है पैसा या जो दिया है वो अग्रीमेंट के अनुसार है, and that agreement has to be presented in court, that has to be presented before the court, that should be executable in the court. Court से आप डिक्री लीजिए, जो भी पार्टी है वो court से डिक्री लेगी। अगर आपको पैसा लेना है, किसी Bank ने पैसा दिया है, NBFC ने दिया है या दूसरी किसी फाइनेंस कंपनी ने दिया है, तो वो court द्वारा पैसा लेगी। वो court आपको डायरेक्ट करेगा कि भाई साहब इनका पैसा आप दीजिए, या कब दे रहे हैं, या किस स्कीम के हिसाब से दे रहे हैं। So that scheme has to be formulated between you two through the court. तो ऐसा कोई यहाँ पे रूल नहीं है भारतीय कानून में कि आप सीधा फ़ोन करके उसको धमकी दे दें कि मैं तुम्हें देख लूँगा, तुम घर से बाहर निकलना, तुम्हारे ये हो जाएगा, तुम्हारा वो हो जाएगा। ये सब बेकार की बातें हैं, इससे डरने की ज़रूरत नहीं है। अपने वकील साहब से मिलिए, आपके हर केस डिफरेंट होता है। मैं आपको एक जनरल ओवरव्यू दे रहा हूँ, मोटी मोटी बात बता रहा हूँ कि आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। अपने वकील साहब से मिलिए, अपनी पूरी सिचुएशन, पूरा केस उनको बताइए। हर केस अलग होता है। यहाँ पे और भी सेक्शन लगने वाले हैं सामने वाली पार्टी पे, डिफेमेशन का सेक्शन भी लग जाएगा, तो वो केस टू केस डिपेंड करेगा कि कौन-कौन से सेक्शन इसके अंदर लगने हैं और उस दो केस की जो ग्रेविटी है वो क्या है।
तो ठीक है, इसी के साथ मैं अपना वीडियो ख़त्म करता हूँ। बहुत अच्छा लगा आपने यहाँ पे मेल किया है, तो मैं चाहूँगा और भी यदि आपकी कोई समस्या है तो मुझे डायरेक्ट मेल कर सकते हैं, ऊपर मेल आईडी मैंने दिया हुआ है। तो आइडेंटिटी मैं यहाँ पे नहीं बताऊँगा, आइडेंटिटी आपकी गुप्त रखी जाएगी, वो नहीं बताई जाएगी। सिर्फ आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं, जो आपके ग्रीवेंसेस हैं या जो आपकी जिसमें आप चाहते हैं कि मैं आपको बताऊं कि kya kehta hai kanoon किसी खास परिस्थिति में, तो वही उन्हीं चीज़ों को जो है एड्रेस किया जाएगा, आपकी पहचान गुप्त रखी जाएगी। तो मैं फिर कहता हूँ, जागरूक बनिए, जानकार बनिए, अपने अधिकारों को जानिए, अपने कानून को जानिए, क्योंकि law is the king of kings and law is the mightiest of all.